Good morning dear students, welcome to this video from H B Kapadia group of schools. आज हिंदी में पहेलियाँ बूझो तो जाने समझेंगे। पहेली यानी समस्या। आपने कई पहेलियाँ सुनी होगी। गुजराती भाषा में भी आप ऐसी कई पहेलियों को सुलझाने का प्रयत्न करते हैं। ગુજરાતીમાં તેને ઉખાણા કહીએ છીએ। उसे हिंदी में पहेली कहते हैं। ગુજરાતીમાં ઉખાણા જેવા કે વાણી નહીં પણ બોલી શકે, પગ નથી પણ ચાલી શકે, વાગે પણ કાંટા નહીં પણ એના ઈશારે દુનિયા ચાલે। તો એનો જવાબ છે ઘડિયાળ। તો આવી જ રીતે હિન્દીમાં પણ અનેક પહેલી છે। तो आज हम उस पहेली को समझेंगे कि पहेली का जो उत्तर ढूंढना होता है वह समस्या का समाधान ढूंढना एक खेल के साथ साथ हमारा मनोरंजन भी कराती है। जैसे वह कौन सा मुख है जो सुबह से लेकर शाम तक आसमान की ओर देखता रहता है, तो उसका उत्तर है सूरजमुखी। तो आइए आज हम हमारे अभ्यासक्रम में जो भी पहेली है उसके उसके उत्तर उसको सुलझाने का हम प्रयत्न करते हैं। अगर अपने दिमाग को मजबूत करना चाहते हैं तो पहेलियाँ आपकी मदद कर सकती है। पहेलियाँ मज़ेदार होती है, हमारा ज्ञान बढ़ाती है। पहेली सुलझाने में हम अपना दिमाग लगाते हैं जिससे हमारे दिमाग की क्षमता बढ़ती है। जिस तरह व्यायाम करने से शरीर की क्षमता बढ़ती है, उसी तरह जो पहेलियाँ हैं उसे सुलझाने में दिमाग लगाने से हमारे दिमाग की क्षमता बढ़ती है। आप सभी जानते हैं कि पहेलियाँ बच्चों को बहुत पसंद आती है। यहाँ पहेलियाँ देकर छात्रों की विचार शक्ति का विकास करने का प्रयास किया गया है। पहेलियाँ समस्या या प्रश्न के स्वरूप में होती है। उन्हें समझना बुझाना बड़ा अच्छा लगता है। ये पहेलियाँ हमारी विचार करने की शक्ति को बढ़ाती है और ज्ञान में वृद्धि करती है। तो आज हम ऐसी ही पहेलियों को बुझने और समझने का प्रयत्न करेंगे। पहली पहेली, फल देकर सफल हुए हैं, हरियाली फैलाते हैं, फूल फली जड़ छाल बीज दे सबको सुखी बनाते हैं। इसका उत्तर है पेड़। तो कहते क्या हैं पेड़ कि सबको फल देते हैं, फल देकर वे अपने जीवन को सफल मानते हैं। पेड़ों से, वृक्ष से, पौधों से ही चारों ओर हरियाली दिखाई देती है। उसके फूल, फल, जड़, छाल, बीज आदि हमारे लिए उपयोगी है और यह सब देकर वह मानव जीवन को सुखी बनाते हैं। तो वृक्ष लोगों को फल देकर सफल हुए हैं और वृक्ष हमें फल, फूल, जड़, छाल और बीज देकर हमें सुखी बनाते हैं।
दूसरी पहेली, पत्थर का वन ऊंचा है मन, उगते पेड़ घने सारे, नदियों झरनों के उद्गम हम, भूतल के हैं रखवारे। इसका उत्तर है पर्वत। रखवारे यानी रक्षक। तो यहाँ पर पर्वत क्या कहते हैं कि वे अपने आप को पत्थरों का जंगल कहते हैं। वे कहते हैं कि हमारा मन बहुत विशाल है, हम पर बहुत से पेड़ उगते हैं और वे अपने आप को नदियों और झरनों के उद्गम स्थल बताते हैं। वे कहते हैं कि हम भूतल के रखवारे हैं। रखवारे यानी रक्षक हैं। वे धरती की रक्षा करते हैं, जिस तरह हिमालय हमारे भारत देश की रक्षा करता है। तो यह उसका उत्तर है पर्वत। इस पहेली के आधार पर प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि पर्वत अपने बारे में क्या कहते हैं। तो उसका उत्तर होगा कि पर्वत कहते हैं कि हम पत्थरों के जंगल हैं, हमारा शरीर ऊंचा है, उसके साथ साथ हमारा मन भी ऊंचा है। ऊंचा है मतलब हमारा मन भी विशाल है। हमसे ही नदियों और झरनों का जन्म होता है और हम इस भूतल यानी इस धरती के रखवारे हैं। तीसरी पहेली है, स्वयं न पीती प्यासी रहती, देती जग भर को पानी, खेत सींचती नाव चलाती, बहती हूँ मैं मनमानी। तो उसका उत्तर है नदी। यहाँ पर नदी क्या कहती है कि मैं अपना पानी स्वयं नहीं पीती, मैं खुद प्यासी रहकर संसार को अपना पानी देती हूँ। मेरे पानी से खेतों की सिंचाई होती है, मेरे पानी में नाव चलती है, मैं अपने मन माने ढंग से बहती हूँ। इस पहेली के आधार पर भी एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि नदियाँ अपने बारे में क्या कहती है। तो नदियाँ कहती है कि हम अपना पानी स्वयं नहीं पीते, पानी से भरे होकर भी वह प्यासी रहती है। वे कहती है कि सारी दुनिया को पानी देती है, हमारे पानी से ही खेतों की सिंचाई होती है, नाविक नदी में नाव चलाते हैं और नदियाँ अपने मनमाने ढंग से बहती हैं। आगे की पहेली है, तन है मेरा हरा भरा, रस से रहता सदा भरा, भीतर से मैं हूँ लाल, प्यास बुझाकर पूछूं हाल। तो इसका उत्तर है तरबूज। यहाँ पर क्या कहता है तरबूज कि मेरा शरीर हरे रंग का है। आपने तरबूज देखा होगा और चित्र में भी दिखाई दे रहा है कि उसका बाहर का जो रंग है वह हरा होता है, अंदर से मैं लाल रंग का हूँ और हमेशा रस से भरा रहता हूँ। क्योंकि हम तरबूज खाते हैं तो हमारी प्यास बुझ जाती है, इतना रस होता है इसमें। इसलिए वह कहता है कि हमेशा रस से भरा रहता हूँ। गर्मी में मैं पहले लोगों की प्यास बुझाता हूँ और फिर उनका हाल चाल पूछता हूँ। तो उसका उत्तर है तरबूज।
आगे की पहेली है, हम दोनों हैं पक्के मित्र, करते रहते काम विचित्र, पांच पांच सेवक है साथ, लेकिन करते कभी न बात। तो यहाँ पर चित्र दिखाई देता है आपको, हाथ का चित्र है। इस पहेली का उत्तर हाथ है। क्या कहते हैं कि हम दोनों पक्के मित्र हैं, हाथ हमेशा मिलजुल कर ही काम करते हैं, हम अनोखे काम करते रहते हैं। हमारे प्रत्येक हाथ के पांच पांच सेवक हैं, मतलब कि हमारे एक हाथ में पांच उंगलियां होती हैं, चार उंगलियां और एक अंगूठा होता है। तो दोनों हाथ के पांच पांच सेवक हैं, लेकिन वे कभी आपस में बात नहीं करते। तो इस पहेली के आधार पर यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि दोनों हाथ की क्या विशेषता है। तो उसका उत्तर होगा कि दोनों हाथ पक्के मित्र हैं और साथ काम करते हैं, लेकिन कभी आपस में बातचीत नहीं करते। आगे की पहेली है, कभी हूँ पतला कभी हूँ मोटा, कभी गेंद जैसा हूँ, मेरी कोई बहन नहीं पर बच्चों का मामा हूँ। चित्र देखकर आप समझ गए होंगे कि इसका उत्तर चंदा मामा है। कभी हूँ पतला तो चंद्र के जो पूर्णिमा के दिन होते हैं उस समय वह गोल दिखाई देता है। जैसे जैसे अमावस्या आती है तो धीरे धीरे पतला होता जाता है। फिर पूर्णिमा आने पर धीरे धीरे उसके कद बढ़ता जाता है और अंत में गेंद जैसा गोल दिखाई देता है। और यहाँ कहा है कि मेरी कोई बहन नहीं, फिर भी मैं बच्चों का मामा हूँ, क्योंकि हम चंदा को चंदा मामा कहते हैं। इस पहेली के आधार पर प्रश्न पूछा जा सकता है कि चांद का आकार कैसा होता है। तो चांद कभी पतला, कभी मोटा, तो कभी गेंद जैसा दिखाई देता है। आगे की पहेली है, बड़े सवेरे उठती हूँ मैं, सैर गगन की करती हूँ मैं, आलस सुस्ती तनिक न करती, हरदम ही कुछ करती हूँ मैं। तो यह चित्र देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि इसका उत्तर है चिड़िया। हम सुबह उठते हैं तो प्रातःकाल में हम पक्षियों की आवाज़ सुनते हैं, पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ आती है। तो यहाँ पर भी चिड़िया की बात है। चिड़िया बड़े सवेरे उठती है, जल्दी उठ जाती है, वह गगन की सैर करती है, मतलब आकाश में सैर करती है, जरा भी आलस नहीं करती, तनिक यानी थोड़ी भी नहीं, जरा भी आलस नहीं करती, हरदम कुछ न कुछ करती रहती है। तो इसका जो उत्तर है वह चिड़िया है। इस पहेली के आधार पर भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि चिड़िया की क्या विशेषता है। तो चिड़िया की यह विशेषता है कि वह जरा भी आलस नहीं करती और हमेशा कुछ न कुछ करती रहती है और गगन की सैर करती है, आसमान में सैर करती है। तो विद्यार्थी मित्रों, आप भी ऐसी अन्य पहेलियों को ढूंढना, उसे समझना और सुलझाने का प्रयत्न करना, ताकि मनोरंजन के साथ साथ आपके ज्ञान में भी वृद्धि हो।
मैं आपको दो पहेली दे रही हूँ जिसका उत्तर आप स्वयं ढूंढना। पहली है, ऐसा कौन सा सवाल है जिसका जवाब हर वक्त बदलता रहता है? और दूसरी पहेली है, ऐसी कौन सी चीज़ है जो है आपकी पर उसे दूसरे लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं? Thank you.